नंबर थ्री, participle यानी क्रियार्थक विशेषण। Participle Non-Finite Verbs का तीसरा भाग है। इसे हिंदी में क्रियार्थक विशेषण अर्थात वर्बल एडजेक्टिव कहते हैं। ये वे शब्द होते हैं जो सामान्यतया क्रिया का भाव रखने वाले विशेषण की तरह प्रयुक्त होते हैं। दूसरे शब्दों में ये वे शब्द हैं जो क्रिया और विशेषण दोनों के गुण रखते हैं। ये भी कहा जा सकता है कि participles ऐसे शब्द हैं जो अंशतः क्रिया और अंशतः विशेषण होते हैं। चूंकि ये क्रिया के अंत में परिवर्तन से बनते हैं, इसलिए इन्हें कृदंत यानी कृत प्लस अंत भी कहते हैं। इन्हें तीन भागों में विभक्त किया जाता है। Number one, present participle. Number two, past participle. Number three, perfect participle. Number one, present participle. ये वर्ब का वो फॉर्म है जिसके अंत में आईएनजी प्रत्यय जुड़ा रहता है, अर्थात V1 plus ing के सम्मिलित रूप को present participle कहते हैं। किंतु ध्यान रखना है कि ऐसे शब्दों को जीर्ण भी कहते हैं और जीर्ण तथा present participle दोनों Non-Finite Verbs के ही भाग हैं। अब प्रश्न है कि जब V plus ing को present participle और जीर्ण दोनों कहते हैं और दोनों अलग-अलग भाग हैं, तो फिर जीर्ण और present participle में अंतर क्या है? इस प्रश्न के उत्तर स्वरूप संक्षेप में कहा जा सकता है कि जब वर्ब प्लस आईएनजी फॉर्म का प्रयोग एडजेक्टिव के रूप में या कंटिन्यूअस टेंस बनाने के लिए किया जाए तो ये present participle कहलाता है, और जब इसका अर्थात V plus ing का प्रयोग नाउन के रूप में किया जाए तो ये जीर्ण कहलाता है। जैसे walking is good exercise for health, अर्थात टहलना स्वास्थ्य के लिए अच्छा व्यायाम है। इस वाक्य में वॉकिंग जो कि V plus ing का सम्मिलित रूप है और नाउन के रूप में प्रयुक्त हुआ है, इसलिए यहां वॉकिंग एक जीर्ण है। इसलिए जीर्ण को हिंदी में क्रियार्थक संज्ञा कहते हैं। Hearing the noise the boy woke up, अर्थात शोर को सुनकर लड़का जाग गया। इस वाक्य में हियरिंग शब्द का प्रयोग बॉय के एडजेक्टिव के रूप में हुआ है, अतः यहां हियरिंग शब्द present participle है। She is listening a serious discussion in the parliament, अर्थात वो संसद में एक गंभीर बहस सुन रही है। इस वाक्य में V plus ing के साथ सहायक क्रिया अर्थात ऑक्सिलरी वर्ब is का प्रयोग हुआ है, अतः स्पष्ट है कि ये कंटिन्यूअस टेंस है। इसलिए इस वाक्य में V plus ing का सम्मिलित रूप लिसनिंग present participle है।
Number two, past participle. किसी वर्ब की थर्ड फॉर्म past participle कहलाती है तथा past participle का प्रयोग करके परफेक्ट टेंस एवं पैसिव वॉइस के वाक्य बनाए जाते हैं। past participle के प्रयोग द्वारा निर्मित वाक्यों में सदैव बीते हुए घटनाक्रम का उल्लेख होता है तथा past participle वाक्य में प्रयुक्त होकर वाक्य में आए नाउन की विशेषता प्रकट करते हैं। जैसे the boy has brought a broken chair, अर्थात वो लड़का एक टूटी हुई कुर्सी लाया है। यहां ध्यान दें कि कुर्सी का टूटना तात्कालिक घटना नहीं है, अपितु ये बीती हुई घटना है जो कुर्सी लाने के पूर्व घटित हो चुकी थी। इसी प्रकार she found her lost purse, अर्थात उसे अपना खोया हुआ पर्स मिल गया। इस उदाहरण में भी पर्स के खोने की घटना मिलने के पहले ही घटित हो चुकी थी। इस प्रकार passing the road Raman met a tired man, अर्थात सड़क से गुजरते हुए रमन एक थके हुए व्यक्ति से मिला। इस उदाहरण में शब्द पासिंग present participle है जो कि रमन की विशेषता बता रहा है, जबकि टायर्ड शब्द past participle है जो व्यक्ति अर्थात मैन का विशेषण बना है। अधिक स्पष्ट रूप से समझने के लिए एक और उदाहरण सुनते हैं। Going near the hospital he saw a dead body covered with white cloth, अर्थात अस्पताल के पास से जाते हुए उसने एक सफेद कपड़े से ढका हुआ मृत शरीर देखा। इस उदाहरण में भी गोइंग present participle है तथा कवर्ड past participle है। नंबर थ्री, perfect participle. जब किन्हीं दो कार्यों में दूसरा कार्य पहले कार्य के तुरंत बाद उसी कर्ता द्वारा संपन्न किया जाए जिसने पहला कार्य किया था, तो ऐसी स्थिति में प्रयुक्त participle perfect participle कहलाता है। perfect participle बनाने के लिए हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। इसके हिंदी अर्थ के अंत में करके शब्द आता है, जैसे having written a letter he put it into a mail box, यानी पत्र लिख करके उसने इसे पत्र पेटिका में डाल दिया। इस उदाहरण में दो कार्य एक ही कर्ता द्वारा संपन्न हुए, अर्थात जिस व्यक्ति ने पत्र लिखा उसी ने पत्र को पत्र पेटिका में डाला। Having ploughed the field the farmer returned his home, अर्थात खेत जोत करके किसान अपने घर लौटा। Having swept the room the servant went his home, अर्थात कमरे में झाड़ू लगाकर नौकर अपने घर चला गया। नोट, present participle और past participle का प्रयोग किसी नाउन की विशेषता प्रकट करने के लिए एडजेक्टिव के रूप में भी किया जाता है, जैसे present participle boring film, running bike, working labour. Past participle.
Developed structure, written copy, stolen bag.